हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो आज की वीडियो में हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं Draw Menu के बारे में। तो सबसे पहले मैं आपको ये मेन्यू यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो ये आपका थर्ड मेन्यू होता है MS Word के अंदर। यहाँ पे ये है Draw Menu. इससे प्रीवियस वीडियो में हम यहाँ पे होम और इंसर्ट मेन्यू को कवर कर चुके हैं। अगर आपने वो वीडियोज़ नहीं देखे तो उनका आपको लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको जो ग्रुप दे रखा है वो दे रखा है टूल्स ग्रुप, सेकंड जो ग्रुप दे रखा है वो दे रखा है पेन्स, और थर्ड जो दे रखा है वो दे रखा है कन्वर्ट। तो ये Draw Menu के अंदर आपको तीन ग्रुप्स दे रखे हैं। तो मैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले अपने एक रैंडम सब्सक्राइबर को शाउट आउट देना चाहूँगा। अगर आपको भी इसी तरीके का शाउट आउट चाहिए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें यहाँ पे दे रखा है इरेजर। तो देखिए इरेजर अभी यहाँ पे कुछ भी वर्क करेगा नहीं, क्योंकि आपको पहले नेक्स्ट ग्रुप के जो कमांड्स हैं ये pen वगैरह, highlight वगैरह, तो यहाँ पे आपको जो भी कुछ ड्रॉ करना है आप सिंपल पेज में ड्रॉ कर लीजिए। उसके बाद आपको जो इरेजर है उसको यूज़ करना है। तो फर्स्ट आपको यहाँ पे दे रखा है pen का ऑप्शन, यहाँ पे आप क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद जो डिफ़ॉल्ट pen का कलर चूज़ कर रखा है वो आ जाएगा। अभी मैं यहाँ पे कुछ भी ड्रॉ कर सकता हूँ। देखिए मैंने ऐसे ड्रॉ कर दिया तो ये यहाँ पे ड्रॉ हो गया है ब्लू कलर से। अब यहाँ पे ये जो pen है इसका कलर आपको चेंज करना है। आप यहाँ एरो पे क्लिक करिए और यहाँ पे आपको देखो सबसे पहले दे रखा है थिकनेस। तो जो अभी ड्रॉ किया था उस लाइन की थिकनेस आप यहाँ पे इंक्रीज कर सकते हो। नीचे आपको दे रखा है कलर्स, तो मैंने यहाँ पे रेड कलर ले लिया है। आप यहाँ पे कोई भी कलर चूज़ कर सकते हो। अब मेरे को यहाँ पे जो भी ड्रॉ करना है मैं यहाँ पे सिंपली ड्रॉ कर सकता हूँ। देखिए थिकनेस जो है इंक्रीज़ हो चुकी है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे पेन्स का यूज़ कर सकते हो। इसमें नीचे एक और आपको डिज़ाइन मिल जाएगा, यहाँ पे जाइए और देखिए यहाँ पे आपको कुछ इफेक्ट्स मिल जाते हैं। इनमें से आप कोई भी इफेक्ट ले सकते हो। मैंने गैलेक्सी इफेक्ट ले लिया और थिकनेस यहाँ पे फुल है। आप देखिए आप जो भी ड्रॉ करोगे तो कुछ यहाँ पे अट्रैक्टिव सा दिखेगा। देखिए ये डिज़ाइन यहाँ पे ऑटोमेटिकली अप्लाई हो जाएगा। अभी इन चीज़ों को आपको इरेज करना है तो अब आप यहाँ पे Eraser Group के अंदर जो इरेज कमांड दे रखी है उसका यूज़ कर लीजिए। सिलेक्ट करेंगे इसको, सिलेक्ट करने के बाद देखिए यहाँ पे अभी कुछ भी चेंज नहीं होगा, इरेजर में चेंज नहीं होगा, कर्सर जो है ऐसा ही है। बट आप यहाँ पे लेफ्ट क्लिक करके जैसे ही किसी भी इंक को टच करेंगे देखिए इरेज होता चला जाएगा। ये देखिए, तो इस तरीके से आप इजीली इरेज कर सकते हो इरेजर से। बट लेफ्ट क्लिक करके रखना है, then आपको टच करोगे लाइन से तो आपका जो इंक था वो इरेज हो जाएगा। नेक्स्ट जो ऑप्शन आपको दे रखा है वो दे रखा है Pencil. तो यहाँ पे आपको सेकंड जो दे रखा है ये है Pencil. यहाँ पे आप क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद आप जो भी ड्रॉ करोगे वो एज ए Pencil ड्रॉ होगा। देखिए ये आपका जैसे Pencil से आप राइट करते हो उस तरीके से ड्रॉ हो रहा है। Pencil की भी आप यहाँ पे थिकनेस वगैरह इंक्रीज़ कर सकते हो अगर करना चाहते हो तो। ये थिकनेस के लिए दे रखे हैं ऑप्शंस और ये Pencil के लिए आपको दे रखे हैं कलर्स। बट Pencil में आपको यहाँ पे कोई भी पैटर्न नहीं मिलता है, सिर्फ और सिर्फ आपको यहाँ पे कलर्स मिलेंगे। तो इस तरीके से आप यहाँ पे कलरफुल Pencil का यूज़ भी कर सकते हो।
नेक्स्ट आपको यहाँ पे दे रखा है हाईलाइट, तो मैं सबसे पहले इनको डिलीट कर लेता हूँ सभी को। तो आप कंट्रोल प्लस ए करके ये ऑब्जेक्ट्स हैं और डिलीट बटन का यूज़ करिए, ये डिलीट हो जाएंगे। तो मैं यहाँ पे कुछ टेक्स्ट ऐड कर लेता हूँ, जिसके लिए मैंने आपको पहले ही फंक्शन बता रखा है आर ए एन डी और ब्रैकेट लगा देनी है नाइन ज़ीरो वाली, एंटर कर दीजिए। टेक्स्ट हमारा आ गया है। अब देखिए अगर मैं यहाँ पे pen का यूज़ करता हूँ इस टेक्स्ट के ऊपर, अगर मैं यहाँ पे pen का यूज़ करता हूँ तो देखिए यहाँ पे जो आपका टेक्स्ट है वो विजिबल नहीं हो रहा है। बट अगर आप यहाँ पे highlighter का यूज़ करेंगे तो यहाँ पे आपका टेक्स्ट जो है विजिबल होगा। देखिए यहाँ पे आपका कोई भी कलर आप यहाँ पे ले लीजिए highlighter का, तो यहाँ पे आपको और भी कलर्स मिल जाते हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ। मेरे को येलो कलर चाहिए, मैंने सेलेक्ट कर लिया है और यहाँ से आप जैसे ही ड्रॉ करोगे देखिए आपका जो टेक्स्ट है वो आपको विजिबल है। बैकग्राउंड में आपका हाईलाइट कलर जो है ऐड हो जाएगा। और हाईलाइट कलर ऐड करने के लिए आपको कुछ ज़्यादा कुछ नहीं करना है, सिर्फ आपको दोस्तों सेलेक्ट करना है, सेलेक्ट करके लेफ्ट क्लिक करके रखना है और ड्रैग कर देना है अपने माउस से, तो आपका हाईलाइटर कलर जो है ऐड हो जाएगा बैकग्राउंड में टेक्स्ट के। बाकी आप यहाँ से कोई और कलर लेना चाहते हो तो वो भी आप यहाँ से ले सकते हो। ये सारे आपको यहाँ पे कलर्स दे रखे हैं। नेक्स्ट जो ऑप्शन दे रखा है वो दे रखा है आपको डिलीट। तो डिलीट आप यहाँ से देखो pencil को भी डिलीट करा सकते हो, जो आपको यहाँ पे डिफ़ॉल्ट में नहीं चाहिए ना वो आप यहाँ से डिलीट करा सकते हो। जैसे मैं highlighter को डिलीट करा देता हूँ तो यहाँ पे आप देखिए कोई भी यहाँ पे आपका highlighter जो है अभी नहीं आ रहा है। इसके बाद आपको नेक्स्ट दे रखा है ऐड pen का ऑप्शन, तो यहाँ पे आप क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद मेरे को highlighter चाहिए, तो देखिए यहाँ पे highlighter जो है आ गया है। अब ये पूछ रहा है डिफ़ॉल्ट कलर, तो जो कलर आप चूज़ करोगे वो आपका यहाँ पे आ जाएगा। देखिए यहाँ पे इस तरीके से आप highlighter ऐड कर सकते हो। तो ये था आपका ऐड pen का ऑप्शन। इसके बाद देखिए यहाँ पे आपको एक और ऑप्शन दे रखा है जो कि है इंक टू शेप का। ये ऑप्शन आपका तब यूज़ होगा जब आपने सेलेक्ट कर रखा होगा या तो pen को या फिर pencil को। दोस्तों ये जो ऑप्शन है आपका हाईलाइट नहीं होगा कभी भी highlighter के साथ। तो यहाँ पे आपको सिलेक्ट जो रख करना है या तो pen या फिर pencil, तभी ये ऑप्शन आपका हाईलाइट होगा। तो यहाँ से सिंपल आप सिलेक्ट कर लीजिए। सिलेक्ट मैंने कर लिया, देखिए सिलेक्ट करते ही pencil को ये वाला जो ऑप्शन है आपका हाईलाइट हो गया है। अब ये जो ऑप्शन है ना यहाँ पे ऑटोमेटिकली आइडेंटिफाई कर लेता है। जैसे ही आप कोई ड्रॉ करते हो ना, कुछ भी ड्रॉ करो, ये ऑटोमेटिकली उसे शेप में कन्वर्ट कर देगा, ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट कर देगा। तो मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया है इस ऑप्शन को, अभी कुछ भी नहीं हुआ है। जैसे ही मैं यहाँ पे कुछ ड्रॉ करता हूँ ना तो देखिए यहाँ पे दोस्तों ये ऑटोमेटिकली आइडेंटिफाई कर लेगा। देखो इसने इलिप्स बना दिया है ऑटोमेटिकली, जो कलर हमने यहाँ पे चूज़ कर रखा था उसके अकॉर्डिंग। अभी ये यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट है, मैं आपको दिखाऊंगा कैसे। देखो तो मैं यहाँ पे एक रेक्टेंगल ड्रॉ कर लेता हूँ। ये देखिए अभी यहाँ पे दोबारा ड्रॉ करना पड़ेगा क्योंकि हमने यहाँ पे कुछ, देखिए इस तरीके से आप यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हो। कोई भी शेप ड्रॉ करोगे ऑटोमेटिकली यहाँ पे आइडेंटिफाई कर लेगा। कई बार ये आपका आइडेंटिफाई नहीं करता है। तो यहाँ से देखिए मैंने इसको ड्रॉ किया और ड्रॉ करने के बाद मैं यहाँ से इसकी थिकनेस जो है कम कर लेता हूँ थोड़ी सी। ये मैंने pen ले लिया यहाँ से और मैं pen का कलर ले लेता हूँ ब्लैक। अब मैं इसकी थिकनेस कर देता हूँ कम, या फिर मैं ठीक है, इतना कर लेते हैं। अब मैं यहाँ पे कुछ ड्रॉ करता हूँ तो देखिए ऑटोमेटिकली आइडेंटिफाई कर लेगा। देखो सर्कल बन गया। अभी इनको इरेज करना है तो आप यहाँ से इरेज कर सकते हो। अब मैं यहाँ से सिंपल इरेजर का यूज़ करूँगा, बट देखिए जो शेप्स है ना ये आपकी इरेज नहीं होंगी। आप यहाँ पे शेप्स को इरेज नहीं कर सकते हो। जो सिर्फ आपने ड्रॉ किया है ना, देखिए जो नॉर्मल इंक है वो इरेज हो जाएगी, बट शेप्स यहाँ पे इरेज नहीं होंगी क्योंकि शेप्स ऑब्जेक्ट होती है। देखिए इस पर आप कितना भी यहाँ पे लेफ्ट क्लिक करके ड्रैग कर लीजिए, ये आपकी इरेज नहीं होगी क्योंकि एक ऑब्जेक्ट है। तो इस तरीके से आप यूज़ कर सकते हो इंक टू शेप का। अभी ये एक ऑब्जेक्ट है तो आप इसे सिंपली कॉपी भी कर सकते हो। यहाँ पे क्लिक करो और कंट्रोल के साथ आप इसे ड्रैग करिए, इस तरीके से आप इसको कॉपी भी कर सकते हो, जैसे आप नॉर्मल शेप्स को कॉपी कर पाते थे। अब डिलीट करना है तो इसको सिलेक्ट करिए, डिलीट बटन प्रेस कर दीजिए, लेफ्ट क्लिक करना है शेप के ऊपर, डिलीट। कंट्रोल के साथ मल्टीपल शेप्स को सिलेक्ट कर सकते हो और डिलीट प्रेस करोगे डिलीट हो जाएगा। तो ये था आपका इंक टू शेप। इसके बाद आपको लास्ट जो ऑप्शन दे रखा है वो दे रखा है यहाँ पे इंक टू मैथ। तो यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करोगे, देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको मैथ इनपुट पैनल जो है ओपन होके मिल जाएगा। अब यहाँ पे आप कुछ भी ड्रॉ कर लीजिए, ड्रॉ करने के बाद ऑटोमेटिकली यहाँ पे देखिए आपका वो जो है ऐड होता चला जाएगा। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा एक्स स्क्वायर, अब ये हमें यहाँ पे इरेज करना पड़ेगा, ये गलत हो गया है क्योंकि, ठीक है, तो मैं इसको इरेज कर देता हूँ इरेजर से। ठीक है, मैं दोबारा यहाँ पे राइट करूँगा तो मैंने यहाँ पे प्लस का सिंबल लिया सिंपल, और प्लस मैंने यहाँ पे ले लिया है। इसके बाद मैंने यहाँ पे लिखा वाई, अब ये दोबारा से एक्स आ गया है तो मैं इसको करेक्ट कर लेता हूँ, यहाँ से करेक्ट एंड सेलेक्ट पे यूज़ करेंगे, और यहाँ पे मेरे को लेना था एक्स, ठीक है, या फिर वाई लेना है तो आप वाई भी ले सकते हो, सिलेक्ट कर सकते हो, ये रहा और ये रहा आपका वाई। ठीक है, तो ये जो है ना ये आप यहाँ पे इक्वेशंस में जाएगा ऑटोमेटिकली। तो जैसे ही आप इसको इंसर्ट करोगे, देखिए यहाँ पे इंसर्ट हो चुकी है इक्वेशन। ये हम प्रीवियस वीडियो में कवर कर चुके हैं अपनी में, तो आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप देख सकते हो। इसी के साथ हमारा जो Draw Menu है वो कंप्लीट होता है। मैं आशा करता हूँ आपको ये सारी चीज़ें समझ आ गई होंगी। धन्यवाद।